Past year question discussion series for UPSC Civil Services Prelims Examination 2024, class number 1 for Environment and Ecology. पहला जो क्वेश्चन है वो है, क्वेश्चन कहता है which one of the following is the best description of the term ecosystem. Paper में जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो भी एमसीक्यू रहेंगे या जब भी आप प्रैक्टिस करिए, दो तीन आदतें आपको प्रैक्टिस करने के दौरान में भी डाल लेनी है। पहली चीज़, जब भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, हमेशा जितने भी इंपॉर्टेंट लाइन या इंपॉर्टेंट वर्ड आपको दिखे, आप उसके नीचे एक अंडरलाइन मार्क कर दीजिए। दूसरी चीज़, जितने भी टर्म्स वगैरह होते हैं उनको बहुत ही क्लोजली आपको देखना है कि कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में अगर देखें तो टर्म बोला जा रहा है इकोसिस्टम को लेकर के। इकोसिस्टम, इसके अलावा Environment एंड Ecology, ये हमें तीन टर्म देखने को मिल जाते हैं, Ecology, Environment and ecosystem. Ecosystem जैसा का नाम से ही समझ में आ रहा है, ये एक तरीके का सिस्टम होगा। सिस्टम जहां पर अलग-अलग कंपोनेंट्स होंगे, जैसे बायोटिक कंपोनेंट हो गया और एबायोटिक कंपोनेंट हो गए। एबायोटिक कंपोनेंट में जो भी हमारी इनऑर्गेनिक चीजें होती हैं, जैसे सनलाइट हो गया, टेम्परेचर हो गई या फिर सॉइल हो गया, जो भी नॉन लिविंग आइटम होंगे वो सभी एबायोटिक कंपोनेंट में चले जाते हैं। बायोटिक कंपोनेंट में मेनली लिविंग आइटम्स होते हैं। लिविंग आइटम में प्राइमरली हमें तीन तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक होते हैं जिसे हम बोलते हैं प्राइमरी प्रोड्यूसर। ये हमारे प्रोड्यूसर होते हैं जो लोग फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं। इन्हें हम लोग ऑटोट्रॉफ के नाम से भी जानते हैं। ऑटोट्रॉफ मतलब ये सेल्फ सफिशिएंट यानी सेल्फ डेवलपिंग होते हैं, खुद से अपना खाना तैयार कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जो भी हमारे पेड़ पौधे हो गए, कुछ बैक्टीरिया हो गए और एल्गी हो गए, ये मेनली अपना खाना खुद बनाते हैं और इस वजह से इनको प्राइमरी प्रोड्यूसर या फिर ऑटोट्रॉफ भी बोला जाता है। अब दूसरे होते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं कंज्यूमर्स। कंज्यूमर वो होते हैं जो हमारे इस प्राइमरी प्रोड्यूसर पर डिपेंडेंट होते हैं। प्राइमरी प्रोड्यूसर दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं जो मैक्रो लेवल पे होते हैं, बड़े-बड़े लेवल पे होते हैं, जैसे जो भी जानवर हो गए या ह्यूमन हो गए, जो लोग भी प्लांट पर डिपेंडेंट होते हैं। दूसरे होते हैं जो माइक्रो कंज्यूमर्स होते हैं। माइक्रो कंज्यूमर्स जो छोटे-छोटे होते हैं, जैसे बैक्टीरिया या फंजाई, ये लोग अल्टीमेटली प्लांट या फिर किसी एनिमल पर ही डिपेंडेंट होते हैं। कई बार हम इसे डिकम्पोजर्स भी बोलते हैं, डिकम्पोजर्स या फिर इसी को हम लोग डेट्रीवोर्स भी बोल सकते हैं। कई बार ये डिपेंडेंट होते हैं प्राइमरी प्रोड्यूसर या फिर जिसे हम लोग प्लांट भी बोलते हैं, इनके ऊपर में।
तो चूंकि यहां पर एक सिस्टम बोला गया है तो सिस्टम का मतलब एक ऐसा एरिया या एक ऐसा combination of biotic and abiotic species जो एक दूसरे के साथ में कोई ना कोई एक फंक्शनल यूनिट में हो। फंक्शनल यूनिट का मतलब कोई ना कोई एक हमें रिलेशनशिप देखनी होती है या रिलेशनशिप देखने को मिल जाएगी, और इस सिस्टम को बोलेंगे हम लोग इकोसिस्टम। तो डेफिनेशन के हिसाब से देखें कि हमें यहां पर एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट दिखनी चाहिए, और ये जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट दिखनी चाहिए वो बायोटिक एंड एबायोटिक स्पीसी के बीच में दिखनी चाहिए। तो अगर हम लोग ऑप्शंस को एनालाइज करें, पहला ऑप्शन बोलता है a community of organism interacting with one another. यहां पर बोला जा रहा है कि केवल एक कम्युनिटी है। जैसे अगर हम अपने ह्यूमन की ही कम्युनिटी को देखें तो ह्यूमन ह्यूमन जो आपस में इंटरैक्ट कर रहे हैं केवल उसी को हम लोग इकोसिस्टम बोलेंगे। क्या यह सही है? नहीं। दूसरा है that part of the earth which is inhabited by living organisms. हमें पता है जहां पर भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं इसे हम लोग बोलते हैं बायोस्फीयर, लेकिन ये तो बायोस्फीयर हुआ, ये इकोसिस्टम तो नहीं हुआ। तीसरा है a community of organisms together with environment. अब यहां पर environment टर्म बोल दिया गया है। Environment का मतलब ये होता है जहां पर हमारे पास में बायोटिक और एबायोटिक दोनों ही स्पीसी होते हैं और ये दोनों भी आपस में रिलेशनशिप में ही होते हैं। इकोलॉजी में सिर्फ और सिर्फ बायोटिक स्पीसीज होते हैं। ये बायोटिक स्पीसीज या जिसे हम लोग लिविंग स्पीसीज भी बोल सकते हैं, ये लोग आपस में रिलेशनशिप में रहते हैं। तो जो भी साइंटिफिक स्टडी होती है लिविंग स्पीसीज की, इसे हम लोग बोलते हैं इकोलॉजी। जो इकोलॉजी के आसपास होता है इसे हम लोग बोलते हैं Environment. इकोलॉजी के आसपास जो हुआ इसे हम लोग बोलेंगे Environment. और ये पूरा का पूरा जो सिस्टम हुआ, इस पूरे सिस्टम को जहां पे इकोलॉजी और Environment दोनों आ गए, इसी को हम लोग बोल देते हैं इकोसिस्टम। तो अब सी ऑप्शन पढ़िए, कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, यानी जो भी हमारे बायोटिक स्पीसीज हैं उनके साथ में जो एबायोटिक और बायोटिक दोनों हैं, जब वो एक दूसरे के साथ में रिलेशनशिप में होते हैं तो क्या हम इसे बोल सकते हैं कि ये एक तरीके का इकोसिस्टम हो गया? यस। तो यहां पर ऑप्शन नंबर जो सी है ये मोस्ट करेक्ट स्टेटमेंट बोल रहा है। लास्ट बोला जाता है कि फ्लोरा और फौना जिस भी ज्योग्राफिकल एरिया में रहेंगे उसे हम लोग बोलेंगे कि हमारा इकोसिस्टम हो गया। ये स्टेटमेंट ऑब्वियसली एक गलत स्टेटमेंट होगी, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी स्टेटमेंट। अगला जो क्वेश्चन है this is which of the following are nitrogen fixation plant. जो लोग भी नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। अब अगर हम लोग सॉइल में अपने देखें तो सॉइल में हमारी तीन चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, एक नाइट्रोजन, दूसरा फास्फोरस और तीसरा पोटेशियम। कमेंट सेक्शन में आप लोग को बताना है कि इनका जो रेशियो है, आइडियल रेशियो क्या होता है, कमेंट बॉक्स में ये आप लोग बताइए।
अब देखिए जो नाइट्रोजन होती है वो अलग-अलग जगहों से आती है। ये जो नाइट्रोजन होती है ये हमें अमोनिया से निकल करके आ सकती है, अमोनिया हो गया, या फिर जो हमारी नाइट्रोजन वाली फर्टिलाइजर्स होती हैं, यूरिया वगैरह जैसे हो गया, इन फर्टिलाइजर से आ जाता है। ये हो गया फर्स्ट सोर्स। दूसरा सोर्स होता है जो नेचुरल तरीके से आती है। नेचुरल तरीके से जैसे जब भी लाइटनिंग होती है, यानी आकाश में जब बिजली कड़कती है तो बिजली जो आती है वहां से जो नाइट्रोजन निकल करके आती है वो नेचुरल तरीके से होती है। तीसरा होता है जहां पर ऑर्गेनिक मैटर अल्टीमेटली जब डिकम्पोज करते हैं तो ऑर्गेनिक मैटर का जब हमें डीकम्पोजिशन देखने को मिलता है तो यहां से भी हमारी नाइट्रोजन निकल करके आती है। क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर्स में अगर आप देखेंगे तो अमीनो एसिड्स होते हैं। ये जो अमीनो एसिड्स होते हैं जब डिकम्पोज करेंगे तो अल्टीमेटली मिलकर के सॉइल में ही चले जाएंगे। और चौथा होता है जो हमारी नाइट्रोजन फिक्सेशन प्लांट्स होती हैं। कुछ प्लांट्स होती हैं जो नाइट्रोजन रिलीज करती है और ये नाइट्रोजन अल्टीमेटली सॉइल में जाकर के मिक्स हो जाता है। जो नाइट्रोजन फर्टिलाइजर वाली प्रोसेस है इसका नाम याद रखना है, इसको बोलते हैं Haber Bosch process. This is Haber Bosch process. Exam में आपसे पूछा भी जा सकता है कि हैबर बोश प्रोसेस ये किस चीज से रिलेटेड है, तो आप बता देंगे अमोनिया या नाइट्रोजन फिक्सेशन से रिलेटेड है। सवाल यहां पर यह आता है कि जो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन प्लांट या नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरियाज वगैरह भी होते हैं, प्राइमरली आपको देखने को मिलेगा ये प्रो कैरियोटिक सीरीज की होती हैं। हमारे पास में दो तरीके के स्पीसीज होते हैं, एक होते हैं जो हमारे यूकैरियोट होते हैं, दूसरे होते हैं जो प्रोकैरियोट होते हैं। यूकैरियोट जो डेवलप्ड स्पीसीज होते हैं, जहां पर सारे ही मतलब कि पूरा का पूरा इनका न्यूक्लियस या पूरा का पूरा सेल डेवलप्ड होता है। जो प्रोकैरियोट होते हैं वो अनडेवलप्ड सेल होती है, जहां पर हमारे पास में चीजें तो होती हैं but they have not their regular body, कोई फिक्स बॉडी नहीं होती, अलग-अलग तरीके से ये बिखरी पड़ी रहती हैं। अब हमारे पास में जो नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं वो अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं प्रोकैरियोट में ही। जो एक अगर हम एक्वाटिक के बारे में बात करें, जो इस मतलब जलीय होते हैं, जल में रहते हैं, इसमें से आपको एक मिल जाएगा जिसका नाम है cyanobacteria. This is cyanobacteria. Similarly इसी तरीके से हमारे सॉइल में भी कुछ पाए जाते हैं जो फ्री लिविंग सॉइल बैक्टीरिया होते हैं, जैसे हमारे पास में एजोटोबैक्टर हो गया। इसके अलावा हमारे पास में कई सारे और भी बैक्टीरिया भी होते हैं, जैसे एक बैक्टीरिया जिसका नाम है एजोस्पिरिलियम, और बाकी और भी आपको छोटे-मोटे स्पीसीज देखने को मिल जाएंगे, जैसे राइजोबियम हो गया या ब्रैडी राइजोबियम हो गया। ये लेग्यूम के साथ में सिम्बायोसिस रिलेशनशिप में भी होते हैं। तो ये हमारे पास में कुछ स्पीसीज होते हैं।
इनका नाम आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये आने वाले जो भी इस मतलब कि एग्जामिनेशन हो सकते हैं सिविल सर्विसेज के Prelims में भी इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर आप अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट भी कर सकते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए जो प्लांट्स होते हैं ये प्राइमरली तीन चार प्लांट्स हैं जिनका नाम आपको ध्यान रखना है। जैसे एक है जो क्लोवर, अ, प्लांट होती है। आपको ध्यान रखना है कि ये जो क्लोवर प्लांट है ये लॉन्ग नहीं है, ये लॉन्ग नहीं है, लॉन्ग को क्लोव बोला जाता है बट ये लॉन्ग नहीं है, ये एक अलग ही पत्ती होती है। इसके अलावा आपको जितनी भी, अ, पीस वगैरह हो गई, मटर वगैरह हो गई, ये भी नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती हैं। ये नाइट्रोजन फिक्सेशन अल्टीमेटली फार्मर के जो काम है उसको काफ़ी आसान बना देती हैं। अब अगर हम लोग सवाल को देखें तो यहाँ पर बोला गया है कि इसमें से नाइट्रोजन फिक्सेशन प्लांट कौन-कौन सी है। अल्फा अल्फा ये एक तरीके की घास होती है, अमरनाथ ये भी एक तरीके का घास होता है, चिकपी मटर हो गया, ये तो पता चल रहा है कि हाँ ठीक है, ये तो ऑप्शन होना चाहिए। क्लोवर हो गया, चलो ठीक है, अगर पता है तो ठीक है, नहीं भी पता है तो मैं यहां पर स्किप करता हूं अभी कि मुझे नहीं पता है। इसके अलावा ये पुर्सलेन करके कुछ है, कुल्फा, ये तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है कि ये होगा कि नहीं होगा, मुझे नहीं पता है। लास्ट में ऑप्शन आ रहा है स्पिनच। स्पिनच का मतलब हो गया जो हम लोग, अ, सब्जी खाते हैं, सब्जी जैसे आपका जो, अ, क्या बोलेंगे इसको, पालक होता है, जो पालक की सब्जी होती है। क्या आपने कभी सुना है कि पालक नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रही है? हमें ये पता है कि पालक से आयरन बहुत मिलता है, आयरन के लिए बढ़िया होता है, लेकिन कभी आपने ये नहीं सुना होगा कि पालक से अल्टीमेटली नाइट्रोजन फिक्सेशन हो रही है, क्योंकि पालक बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही, अ, डेली लाइफ की चीज़ है। अगर ऐसा होता तो आपको पता ज़रूर होता। तो छठवां ऑप्शन मुझे पता है कि ये नहीं होगा। देखिए इस तरीके के गेसवर्क आपको करने पड़ेंगे एग्जाम में। अब छह ऑप्शन जैसे ही आपने कट किया वैसे ही ऑप्शन निकल करके आ गया कि आंसर यहां पर ए करेक्ट होना चाहिए। अब देखिए ये तो थोड़ा सा डाइसी हो गया, अगर ये पालक वाली कहानी नहीं होती तो अल्टीमेटली शायद आप नहीं कर पाते। लेकिन अब, अब यहां से आपको एग्जाम्पल, मतलब कि ये जो एग्जाम्पल्स हैं इनको याद कर लेना है। जैसे अल्फा अल्फा, चिकपी तो आप लोगों को पता है, और क्लोवर, ये तीन प्लांट के नाम आपको याद रख लेने हैं कि ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। बाकी जो बैक्टीरियाज हैं ये तो आपको पता ही है कि क्या यहां पर काम किया जाता है। Question number 3 is certain species of which one of the following organisms are well known for cultivator of fungi. अब यहां पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं पहले फंजाई के बारे में। फंजाई क्या चीज होती है? इनफैक्ट अभी हम लोगों ने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किया है, फंजाई एक ग्रुप का नाम ले लिया गया है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मशरूम एक तरीके का फंजाई है, दिस इज मशरूम। अब ये क्या चीज होती है थोड़ा सा समझ लेते हैं। एक टर्म होती है जिसको हम लोग बोलते हैं डीकम्पोजर्स। जो डीकम्पोजर होती है ये मेनली डीके करने का काम करती है, किसी भी चीज को डीके करने का काम करती है, या जिसे हम लोग डीकम्पोज करना भी बोल सकते हैं। इसी को Environment के टर्म में हम लोग बोलते हैं कि these are saprotrophs.
सेप्रोट्रॉफ्स बेसिकली दो तरीके के हो सकते हैं। एक होता है जो हमारे डेट्रीवोरस होते हैं, डेट्रीवोरस। जो डेट्रीवोरस होते हैं ये फर्दर डीके करने का काम करते हैं। डीके करने में अल्टीमेटली ये चीज़ों को और ब्रेक करते हैं और अल्टीमेटली जो भी मृत जीव हैं उनको अपना फूड बनाते हैं। दूसरे होते हैं जो फंजाई या फिर बैक्टीरिया के फॉर्मेट में होते हैं। ये फंजाई और जो बैक्टीरियाज वगैरह भी होते हैं ये डेड एनिमल पर ही ग्रो करते हैं और डेड एनिमल के ऊपर ही अपने अपनी जो भी कॉलोनीज है वो बना लेते हैं। जो भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह की ज़रूरत होती है वो अल्टीमेटली यहीं से ये फेच कर लेते हैं, यहीं से ये ले लेते हैं। तो फंजाई एक तरीके का ग्रुप होता है जिसे हम लोग नॉर्मली प्लांट की सीरीज में ही रखते हैं। हालांकि ये एक बीच का की एलिमेंट होता है जो लिंक करने का काम यहां पर करता है। तो अब यहां पर सवाल ये है कि इसमें से कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो फंजाई के कल्टीवेटर के तौर पर हम जिसे हम लोग देखते हैं। जो फंजाई होते हैं और जो ये डेड एनिमल, ये एनिमल इंसेक्ट भी हो सकता है। तो जो एनिमल या फिर जो इंसेक्ट है और जो फंजाई है ये दोनों बहुत ही डाइवर्स ग्रुप के होते हैं, एक दूसरे के साथ में ये रिलेशनशिप में भी होते हैं। कुछ होते हैं इंसेक्ट जो फंजाई पर डिपेंडेंट होते हैं, ये इनको न्यूट्रिएंट वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं, प्लस साथ में एक प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करते हैं जिस पर ये अपनी कॉलोनी डेवलप कर सकते हैं। तो एक तो यहां पर आपको प्लेटफॉर्म मिल गया, दूसरा एक तरीके से फूड मिल गया न्यूट्रिएंट के फॉर्मेट में। ये जो मेनली काम यहां पर किया जाता है वो नाम आपको ध्यान रखना है। एक तो चींटियां करती हैं जैसे एंट्स वगैरह हो गई, इसके अलावा जो टर्माइट्स होते हैं, दीमक होते हैं, ये भी अपना काम इसी तरीके से करते हैं। या जो वुड बोरिंग बीटल्स होते हैं, ये जो वुड बोरिंग बीटल्स वगैरह भी होते हैं ये भी इसी तरीके का काम करते हैं। और बाकी वास्प होते हैं, ततैया जिसको बोला जाता है नॉर्मल भाषा में, ये चीज़ें होती हैं। तो ये मेनली हमें थोड़ा सा ये इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट होगा जो आपके फर्दर आने वाले टाइम में भी काम करेगा। तो अब यहाँ पर वापस से आइए कि कल्टीवेटर ऑफ फंजाई किसे बोल सकते हैं। तो कल्टीवेटर एक तरीके से जो भी डेड एनिमल के ऊपर में चीज़ें रहेंगी, तो यहाँ पर ये एंट एक ऑप्शन हमें मिल रहा है, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा एंट। बाकी इसके अलावा देखिए स्पाइडर, स्पाइडर अगर आप देखेंगे तो नॉर्मली ये जाला बनाता है, ऊपर ही रहता है, गेस कर सकते हैं कि ये तो नहीं होना चाहिए। बाकी क्रैब, क्रैब यार केकड़ा, ये थोड़ा सा मुश्किल काम है। जो आप फंस सकते थे वो कॉकरोच और एंट में फंस सकते थे, यानी 50-50 तो यहां पर आपने कर ही दिया है कि क्या चीज हो सकती है। Now you have to take a guess. खैर अब तो इंफॉर्मेशन भी आ गई है, तो अब यहां से हम लोग इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं कि क्या ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम आता है कि which of the following species that can establish a symbiotic relationship with other organisms. Symbiotic क्या होती है? सिम्बायोटिक का मतलब ये होता है कि जहां पर जो भी स्पीसीज, मतलब दो स्पीसीज है, मान लेते हैं ए स्पीसी है और बी स्पीसी है, ये दोनों एक दूसरे पर इस तरीके से डिपेंडेंट हुए हैं कि दोनों को प्रॉफिट हो रहा है, दोनों फायदे में निकल करके आए हैं। तो इस तरीके की जो रिलेशन होती है इसको हम लोग बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशन। ये जो सिम्बायोटिक रिलेशन होती है वो हमें कई जगहों पर देखने को मिलती है अलग-अलग तरीके से। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात किया जाए तो हमारे पास में स्नाइडेरियन, ये एक स्पीसी है स्नाइडेरियन, ये स्नाइडेरियन एक जूजैंथले के साथ में, आ, मतलब सिम्बायोटिक रिलेशंस में होती है। ये जो जूजैंथले होते हैं ये एल्गी के साथ होते हैं, ये अल्टीमेटली यहाँ पर इनको फूड वगैरह प्रोवाइड करते हैं और इस तरीके से दोनों एक दूसरे के दोनों एक दूसरे के, अ, रिलेशन में होते हैं, दोनों एक दूसरे के कह लीजिए कि सिम्बायोटिक रिलेशन में रहते हैं। दूसरा है जो फंजाई है। जो फंजाई होते हैं, अभी हम लोगों ने इनफैक्ट बात भी किया था कि ये डेड एनिमल पर भी रहते हैं और डेड एनिमल के अलावा ये प्लांट के रूट में भी रहते हैं, प्लांट के जो जड़ होती है वहां पर भी ये पाई जाती है। अब यहां से जहां से भी इस फंजाई को न्यूट्रिएंट या कोई एक प्लेटफॉर्म मिलेगा वहां पर अल्टीमेटली ये डेवलप कर जाएंगे। तो प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए प्लस साथ में न्यूट्रिएंट मिलना चाहिए, जहां से भी मिलेगा ये दोनों चीजें वहां पर ये फंजाई जाकर के डेवलप हो जाएगी। तो जो फंजाई है ये भी अल्टीमेटली इसके साथ में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में होती है। एक रिलेशन है जो आपको ध्यान रखना है कि जो फंजाई होते हैं ये एल्गी के साथ में रिलेशंस में होते हैं और अल्टीमेटली ये लाइकेन्स बनाते हैं। तो this is lichens, ये आपको रिलेशन ध्यान रखना है कि जो फंजाई है ये एल्गी और लाइकेन, मतलब एल्गी के साथ में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहते हैं एज लाइकेन के फॉर्मेट में। तो यहां पर जो फंजाई है ये भी एक तरीके का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहता है। लास्ट ऑप्शन हमारे पास आता है प्रोटोजोआ को लेकर के। जो प्रोटोजोआ स्पीसी होते हैं ये लोग भी म्यूचुअल रिलेशंस में होते हैं बैक्टीरियाज के साथ में। बैक्टीरिया जैसे साइनोबैक्टीरिया हो गया या कोई भी यूनिसेलुलर एल्गी हो गया, इनके साथ में ये रिलेशनशिप में रहते हैं। अल्टीमेटली जो भी टर्माइट या वुड ईटिंग कॉकरोच वगैरह होते हैं वो सब भी इसी फॉर्मेट में हमें देखने को मिल जाते हैं। अब देखिए यहां पर जो एग्जाम में आप लोगों से डिमांड अब की जा रही है वो है फाइलम को पढ़ने की। फाइलम क्या चीज होता है? हमारे पास में कैटेगरी ऑफ प्लांट्स होती है जो अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करके रखी गई है। ये प्लांट्स की भी होती है और ऐसे ही इंसेक्ट और जो एनिमल्स हैं उनकी भी होती है। तो फाइलम को भी थोड़ा सा अब फोकस किया जा रहा है UPSC के द्वारा। खैर आपका यहां से तो काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी for the near future you have to study this phylum, जो कि हम लोग साइंस एंड टेक के डिस्कशन में कवर करेंगे। यहां पर हम लोग फाइलम भी स्टडी करेंगे। फिलहाल के लिए अगर इस क्वेश्चन का आंसर देखा जाए तो यहां पर all of the above correct answer हो जाएगा।
Next question is, in nature which of the following is या are most likely to form surviving on surface without soil. यहां पर बोला जा रहा है कि बिना सॉइल के, अगर आपको सॉइल ना दिया जाए तो बिना सॉइल के आप कौन सा इसमें से स्पीसी है जो उगेगा यानी सर्वाइव कर जाएगा। अब जरा वन बाई वन करके बात ही कर लेते हैं। जैसे फर्न हो गया, फर्न का पौधा होता है जो नॉर्मली ब्यूटिफिकेशन के लिए घरों पे लगाया जाता है। आपने देखा होगा कि गमले में इस तरीके से फर्न का पेड़ होता है जो ऐसे पत्तियां निकाल निकाल करके फेंका रहता है, मतलब शो प्लांट के टाइप का होता है, घर की रौनक बढ़ाने के लिए इस तरीके से होती है। अब ये जो फर्न होती है वो अलग-अलग तरीके की होती है। नॉर्मली इस फर्न को डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए होता, अगर ये डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगा तो ये खराब हो जाएगी, इसलिए इसको इनडायरेक्ट फॉर्मेट में चाहिए होता है, मतलब छाया चाहिए। तो घरों के अंदर में नॉर्मली इसीलिए इसको रखा जाता है। लेकिन इसको मॉइस्ट सरफेस चाहिए, मॉइस्ट सरफेस चाहिए, यानी कि आप इसको सॉइल की ज़रूरत है। तो नॉर्मली इसकी मल्चिंग वगैरह हमेशा प्रेफर की जाती है कि गमले को खोद दीजिए जिससे कि मॉइस्ट हमेशा बना रहे। तो एक बात तो समझ में आ गई कि जो फर्न है इसको सॉइल की तो ज़रूरत है, तो सॉइल की यहां पर ज़रूरत हो गई, तो ऑप्शन नंबर वन जो है हमारा ये कट गया। इनफैक्ट फर्न आप लोगों ने घर में देख भी रखा होगा कि होता है। इसी तरीके से हमारे पास आ जाती है मशरूम। मशरूम भी हमें पता है कि मॉइस्ट इलाके में ही पैदा होती है, तो यहां पर जो मशरूम है ये भी मॉइस्ट सॉइल की रिक्वायरमेंट है, यानी यहां पर भी ज्यादा टेम्परेचर तो नहीं चाहिए लेकिन मॉइस्ट सॉइल इसको भी चाहिए। तो चौथा ऑप्शन भी यहां से हमारा कट गया। अब सवाल उठता है second number and third number के ऊपर में। अगर सेकंड और थर्ड को यहां पर आप देखिए तो हमारे पास आती है लाइकेन्स। अब ये जो लाइकेन्स वगैरह होती है, अभी हम लोगों ने देखा कि ये फंजाई और एल्गी के साथ में ये रिलेशनशिप में होते हैं। तो जो लाइसेंस, जो हमारे लाइकेन्स होते हैं, इसको कहीं से बस पानी मिल जाए या फिर जहां पर भी एल्गी जमा हो जाए या फंजाई जहां पर भी जमा हो जाए। अब हमें पता है एल्गी से ही जूजैंथले भी बनते हैं, यानी ये अगर हम एक्वाटिक स्पीसी में चले जाएं या एक ऐसा एरिया जहां पर पानी लगा हुआ है, जैसे मान लेते हैं कि कोई एक सरफेस है, यहां पर मान लेते हैं कि जैसे मान लेते हैं कि यह पहाड़ ही है, तो पहाड़ पे कई बार आप लोगों ने देख रखा होगा कि इसके ऊपर में ग्रीन ग्रीन कलर की ऐसे काई टाइप की लग जाती है। ये जो काई होती है यही हमारी एल्गी होती है। ये एल्गी जब फंजाई के साथ में अल्टीमेटली मिक्स हो जाती है तो फिर ये लाइकेन्स बना देती है। तो क्या यहां पर किसी तरीके की सॉइल की रिक्वायरमेंट हुई क्या? नहीं। तो यानी लाइकेन्स को सॉइल की तो जरूरत नहीं है, ये बात तो समझ आ गई। मॉसेस भी इसी तरीके से होते हैं, इनको भी सॉइल की जरूरत नहीं होती है। ये इनका कोई रूट ही नहीं होता है, पहली बात इनका रूट नहीं होता है, they do not have root, और इस वजह से इनको सॉइल की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, और इस वजह से यहां पर ऑप्शन आ जाएगा आपका टू एंड थ्री स्टेटमेंट। बात समझ में आ गई।
अगले सवाल की ओर में आते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is the process involved in photosynthesis. आखिर फोटोसिंथेसिस में होती क्या है? फोटोसिंथेसिस यहां पर जो होती है मेनली वो प्लांट्स के द्वारा की जाती है। ये जो प्लांट्स होते हैं मेनली यहां पर ग्लूकोज का जो एलिमेंट होता है वो बनाती है। ग्लूकोज को बनाने के लिए अल्टीमेटली जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ली जाती है एटमॉस्फेयर से, पानी के साथ ये लोग मिलाते हैं जो कि जाइलम एंड फ्लोएम से आ जाती है, और अल्टीमेटली ये बना देते हैं C six H twelve O six. ये बना दिया गया है कार्बोहाइड्रेट, या जिसे हम लोग बोल देते हैं ये बना दिया गया है ग्लूकोज। और ये हमारी बॉडी में जब हम इसको खाते हैं तो ये क्रेब्स साइकिल में जाती है और फिर इसकी ब्रेकिंग होनी यहां पर शुरू हो जाती है। इस ब्रेकिंग के लिए हमें एटीपी 38 एटीपी एनर्जी की जरूरत होती है, लेकिन ये जो काम किया गया है ये ह्यूमन बॉडी या जिसे हम लोग बोल सकते हैं कि जो एनिमल बॉडी है इस बॉडी के अंतर्गत किया जाता है। तो photosynthesis is what? Photosynthesis जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और पानी इन दोनों को मिला करके अल्टीमेटली ग्लूकोज फॉर्मेशन किया जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं। यहां पर किया क्या गया है? यहां पर क्या पोटेंशियल एनर्जी को फ्री एनर्जी में कन्वर्ट किया गया है क्या? नहीं। पोटेंशियल एनर्जी का मतलब होता है जहां पर किसी हाइट को आपने अचीव कर रखा है और अपने अंदर में एनर्जी को पोटेंट करके यानी अंदर में एनर्जी रोक करके रखी गई है। दूसरा है कि फ्री एनर्जी को आपने पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर कर दिया है, यह भी ऑप्शन नहीं है। क्या आपने फूड को ऑक्सीडाइज करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज कर दिया है? यस, यहां पर यह प्रोसेस हमारी इन्वॉल्व हो रही है जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज हो रही है। लास्ट ऑप्शन है कि oxygen is taken and carbon dioxide and water vapour are given out. अब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर थोड़ी जा रहा है, ये तो वैसे ही गलत हो गया। तो यहां से ऑप्शन मोस्ट करेक्टली आप सी यहां पर मार्क कर सकते हैं, यह हमारे पास में चीजें निकल करके आ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाए अगर, next question, which of the following add और adds carbon dioxide to carbon cycle. Carbon cycle में क्या चीजें होती हैं? कार्बन साइकिल में अलग-अलग जगहों से हमारी कार्बन डाइऑक्साइड निकल करके भी आती है। जैसे ये कार्बन डाइऑक्साइड ये रिलीज हो रही है और अल्टीमेटली प्लांट्स के द्वारा ये एब्जॉर्ब हो जा रही है। तो रिलीज किसके द्वारा होती है? रिलीज अलग-अलग जगहों से होती है। और एब्जॉर्ब करने के लिए तो हमारे पास में जो भी प्लांट्स है या जो कोई भी फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं वो सब यहां पर ये एब्जॉर्ब करते हैं। तो आखिर में कार्बन डाइऑक्साइड आती कहां कहां से है? क्या ये वोल्केनिक इरप्शन से आती है? बिल्कुल, वोल्केनिक इरप्शन से कई सारी गैसेस वगैरह निकलती हैं, वाटर वेपर निकलता है, तो इस वजह से यहां पर हमें कार्बन साइकिल में कार्बन आता हुआ देखने को तो मिलेगा ही। रेस्पिरेशन की प्रक्रिया, यस बिल्कुल, हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं तो यहां से भी निकल रही है, लेकिन फोटोसिंथेसिस से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती नहीं है बल्कि एब्जॉर्ब होती है। तो तीसरा ऑप्शन आप कट कर दीजिए, तीसरा ऑप्शन आप कट कर दीजिए और पहला ऑप्शन तो है ही, आंसर यहां से ऑटोमेटिकली आपका सी ऑप्शन निकल करके आ जा रहा है।
बाकी इसके अलावा जो भी मटेरियल डीके होते हैं वहां से भी हमारा कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलता ही है। खैर, यह हमारा आंसर निकल गया यहां पर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच के in which in the case of which of the following biogeochemical cycle. सवाल यह उठता है कि बायोजियोकेमिकल साइकिल क्या चीज होती है। Biogeochemical cycle, biogeochemical cycle basically biological cycles के साथ में एक रिलेशन होती है। जैसे हमारे पास में नाइट्रोजन साइकिल है, ये नाइट्रोजन साइकिल कायदे से अगर आप देखेंगे तो एक जियोलॉजिकल प्रोसेस के थ्रू होता है, लेकिन ये बायोलॉजिकल भी है क्योंकि कहीं ना कहीं बायोलॉजी के साथ में रिलेट हो रहा है, एनिमल्स के साथ में, ह्यूमन के साथ में ये रिलेट भी हो रहा है। सिमिलरली अगर हम ऑक्सीजन साइकिल को देखें या फिर आप फास्फोरस साइकिल को देखें या फिर आप सल्फर साइकिल को देखें या फिर आप कार्बन साइकिल को देखें, तो जितनी भी ये सब साइकिल्स होती हैं इन सभी का रिलेशन हमें देखने को मिलता है जो भी लिविंग स्पीसी है उनके साथ में, और इसी वजह से इन सभी को हम लोग बोलते हैं कि ये बायोजियोकेमिकल साइकिल्स हैं। अब सवाल को जरा आगे पढ़िए। सवाल में आगे बोला जा रहा है कि इन सभी बायोजियोकेमिकल साइकिल्स के अंतर्गत कौन सी है the weathering of rock is the main source of release of nutrient to the cycle, to the enter the cycle. अब नाइट्रोजन को देखेंगे तो ये रॉक से तो निकल के आता नहीं है, या तो ये लाइटनिंग होती है आकाश में वहां से निकल करके आता है, या फिर सॉइल से यानी बैक्टीरिया से निकल करके आता है, तो ये तो नहीं होना चाहिए। सिमिलरली ऑक्सीजन भी गैसियस फॉर्मेट में होती है, ये भी नहीं होना चाहिए। अब कार्बन है, कार्बन भी नहीं होना चाहिए। अब यहां से निकल रही है दो दो चीजें, या तो फास्फोरस होगा या फिर सल्फर होगा, तो ये दोनों ऑप्शन तो आपने कट कर दिया। अब फास्फोरस प्राइमरली निकलती है जब भी जो भी रॉक है उसका वेदरिंग होता है। सल्फर मेनली सल्फर डाइऑक्साइड के फॉर्मेट में होती है या फिर जो सल्फ्यूरिक एसिड होती है यहां से निकल करके आती है। अब प्राइमरली अगर आप देखेंगे तो ये एसिड रेन के फॉर्मेट में ही होती है, एसिड रेन से निकलती है। तो यहां से ऑप्शन बहुत ही क्लियर तरीके से देखने को मिल रहा है कि this is phosphorus cycle. Next question है कि इसमें से डेट्रीवोर्स कौन-कौन से होते हैं। हम लोगों ने इनफैक्ट अभी डिस्कस ही किया था कि हमारे पास में डिकम्पोजर्स होते हैं। कई लोगों को एक्चुअली यहां पर कंफ्यूजन होती है, इसलिए एक साथ ही हम लोग बात कर लेते हैं। डिकम्पोजर्स होते हैं जिसे Environment की भाषा में हम लोग इसे सेप्रोट्रॉफ्स भी बोलते हैं। जो सेप्रोट्रॉफ्स होते हैं बेसिकली ये जो भी डेड स्पीसीज होते हैं, डेड स्पीसीज के ऊपर या डेड स्पीसीज को जो भी अपना फूड बनाते हैं उसको हम लोग बोलते हैं सेप्रोट्रॉफ या फिर डिकम्पोजर्स। इनका जो मेन काम होता है वो होता है डीके करने का। डीके करने का मतलब कि ये सेल को ब्रेक करते हैं और फिर अल्टीमेटली उसको कंज्यूम कर लेते हैं।
अब ये बेसिकली दो तरीके के होते हैं। एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं डेट्रीवोर्स। डेट्रीवोर्स डेट्रीवोर्स का मतलब ये होता है कि जो और ज्यादा डीके करने का काम करते हैं, यानी और इसको ब्रेक डाउन करने का काम करते हैं, ये बन जाते हैं हमारे डेट्रीवोर्स। और दूसरे होते हैं जो हमारे आ, मतलब आ, फंजाई के फॉर्मेट में होते हैं, फंजाई हो गया या बैक्टीरियाज वगैरह हो गए। एक और टर्म होती है जिसको हम लोग बोलते हैं स्कैवेंजर्स। स्कैवेंजर्स भी डेड एनिमल पर ही बेस्ड होते हैं, जैसे वल्चर हो गया, जो वल्चर होते हैं वो डेड एनिमल पर ही बेस्ड होते हैं और ये भी स्कैवेंजिंग का काम करते हैं। तो ये चीज हो गई डिकम्पोजर्स। डिकम्पोजर का ही एक पार्ट आप बोल सकते हैं डेट्रीवोर, और एक और चीज होती है जिसे हम लोग बोलते हैं स्कैवेंजर्स। अब जरा देखिएगा यहां पर क्या-क्या बोला जा रहा है। अर्थवर्म, जो एक तरीके से कह लीजिए कि, अ, कीड़े होते हैं जो जब मतलब पृथ्वी पर ही रहते हैं, जमीन पर रहते हैं, जो कीड़े होते हैं जो रेंगते रहते हैं, क्या ये डेड एनिमल्स खाते हैं? यस बिल्कुल, ये डेड एनिमल्स खाते हैं, तो ये डेट्रीवोर की कैटेगरी में तो आ गए। जेलीफिश क्या चीज होती है? जेलीफिश भी फिश टाइप की होती है, एक्वाटिक होती है, और ये जो एक्वाटिक स्पीसी होती है ये भी जितने इस तरीके के डेड एनिमल्स वगैरह होते हैं फिश मतलब कि एक्वाटिक के रूप में, उसको भी ये लोग खाते हैं, ये भी हो गया। सी हॉर्स जो होती है वो एक समुद्री मछली होती है। ये मछली कभी डेड चीज को नहीं खाती है, ये लिविंग आइटम को खाती है, मछली हो गई, इन सब चीजों को खाती है। तो ये डिकम्पोजर की कैटेगरी में नहीं आती है, बल्कि ये सेकेंडरी कंज्यूमर आप बोल सकते हैं। ये होती है सेकेंडरी कंज्यूमर, कंज्यूम करने का ये काम करती है, छोटी मछलियों को ये खा लेती है। इनफैक्ट अगर पिरामिड में देखेंगे तो सबसे ऊपर जैसे वेल आ जाती है, वैसे ही हमारे पास में दूसरे ट्रॉफिक लेवल पर ये हमारी जो, अ, सी फिश, सी हॉर्स है, ये हमारा देखने को मिलता है। तो ये चीज डेट्रीवोर्स में तो नहीं आता है। तो थर्ड ऑप्शन आपने जैसे ही कट किया वैसे ही आपका ऑप्शन निकल करके आ गया कि आंसर यहां पर ए होना चाहिए। तो ये हम लोगों ने डिस्कशन किया कुछ Environment एंड Ecology के क्वेश्चन। जो डाउट रहेगा कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट भी लिख सकते हैं। बाकी अगले क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं।